भारत देश सोधन्ता के पच्चतरवा साल आजादी के अमुरुत महसों मना रहा है आजादी के इस जशन को जोश और उत्सा के साथ मनाने के लिए भारतिय जनता युवा मोर्चा मुंबई द्वारा भविती रंगा बाइक रेली का आयोजन किया गया मुंबे के एंसीपी नरीमन पॉइंट से लेकर एतिहासिक अगस्कांती मैदान तक यात्रा का शुभारम महराज के विधासबा अध्यक्ष रावन नार्वेकर राज्य के पुर्वग्र राज्य मंत्री श्री कृपा शंकर सिंग राज्य के भादपर सचीवे एंड अकली चौ भारतिय जंता युआ मोर्चा के राश्य सचीवे एवन प्रदेश प्रभारी श्री गौरो गौतम जी भी जुड़े यात्रा का समापन मुंबई के एतिहासिक अगस्कांती मैदान पर विशाल जन सभा में हुआ इस सभा में भाश्पा के प्रमुक नेताओं ने युआओं का मार्ग दर्शन किया और आजादी के अमुरुत महसोत में युआओं की योगदान की सरहना की इस्रेली के दौरान भारतिय जंता युआ मोर्चा मुंबई अद्दक्श्री तेजंदर सिंग तीवाना मीडिया स से बाचीत करते हुए कहा है कि आज दे सोतन तरगी 75 वशगाट मना रहा है आजादी का मुरुत मौसो ये एक्तिवार है जिसे देश का हर व्यक्ति को मनाना चाहिए मानिने प्रदान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के नेत्वत में राष्ट और हमारे प्रिय नेताश देव मैगनेटिक महाराश बनाने का संकलप लिया इस यातरा के सनियोजग और युवा मोश्या मोंवी उपाद्यक शी शीवम सिंग ने मीडिया से बाचीत करते वे पार्टी के वर्ष्ट नेतवत को युवा मोर्चय और गौरशाली यातरा का उत्तरदाइतों सौपने का अभार व्यक्ति किया शीवम सिंग्ने मानीने अपंध प्रधान शी नरेंदर मोदी जी और महराश के उकमुक मंत्री शी देवंदर फटनवी जी के नेतवत और मंगल प्रभात लोडा जी के और तेजंदर सिंग तीवाना जी के विश्वास को अपनी ताकत बताते तिरंगा बाइक यात्रा के सफल आयोजन का श्रे वरिष्ट नेत्वत को दिया के विश्वास को देख अपना जी को देख विश्वास कार सफल एक ये बाइक दो ये अद्वास की तो है इस बाइक राली के समय उपस दिद रहना ये सौबागयों की बात है और भारत आज अमरित महत सभी आजादी के वर्ष में प्रागम कर रहा है तो मैं समझता हूँ ये बड़ी उपलप्ती है और इसे बड़े होच और जोश से युवा शक्ती इसे सेलिबरेट कर रही है इसका हम स्वागत करते हैं और इन्हें सब युवाओं को देश के युवाओं को गुंबई के युवाओं को इधर उपस्तित युवाओं को मन से शुबेच्चाय देते हैं और आने वाले स्वतंतरता दिन की भी बहुत-बहुत शुवत कामनाएं देते हैं जैसे मां गंगा बहती हैं और चलते चलते अपने राश्टे करते जाते हैं तो इसे भारत की सुत्रता के पचहतरवी बरसकांट पे घरगर तिरंगा अधरी प्राणमंती नरे नूदी जी के निकृत में भारती जनता पार्जी के सभी सारे लोगों नित्ता ही किया है आज हमारा भारती जनता पार्जी का युवा मुर्चा राउल नार्विकर जी आ गए हैं अभी मुझे लगता है कि अपने कारगां आगे बढ़ाना है इसलिए ये हर घर में आपके घर में हमारे घर में कोई घर नहीं बढ़ना चाहिए जहां इससे हमको हमारे देश की हमारी राश्रीता हमारी एकता का एक परचे नहीं करेंगा देखिए जो देश के बच्चतरवा स्वतनतता दिवस है ये पूरे देश में एक त्योहार से भी बढ़कर इस तरीके से मनाये जा रहा है और आज आप देख सकते हैं सैकडो यूवक जारेंदर मोदी जी के आवान पर मुंबई में इतनी बड़ी संक्या में सभी यूवक तिरंगा यातरा में शामिल होने के लिए आपके सामने मुंबई में हाजिर है और हर घर तिरंगा का संकल्प सो टका मुंबई करोंने लिया है और आपको आने वाले 13 तारिक से 15 अगस तक सभी घरों में मुंबई के तिनंगा लेहरा तो दिखाई देगा। तो आज की आज ये रेली कान तक आपके जाएगे और इस रेली के माध्यम से मुंबई करों को क्या कुछ मैसेज देंगे? हम मुंबई करों को ने हम देश को पूड़े विश्व को ये मेंसे दिना जाते हूं युवरक कि आज हमें 75 साल के आज़ादी के बाद ये अविमान सबसे ज्यादा है हमारे देश में जो लोगों से घुर Level कि ज़ुम्र हमारे जाद करते हुए उन सबसे दिना चाहिए मैंuti यात्रा की शुरुवात करते हुए एक संदेश सभी मुबईगर को देना चाहिए कि हर घर में आप तिरंगा लगाईए तो जिस तरह से आप इतने उर्जा के साथ तिरंगा यात्रा निकाल रहे विपक्षी हुआ जो युवा है उनको क्या कहना चाहेंगे विपक्ष में पहली बार पूरे देश में इतने उत्सा के साथ में एक त्योवार के नाते जो हमारे आजादी का अमुरूत मुद्सव मनाये जा रहा है पूरी जी का आदेश आया है कि हर गर तिरंगा रहना है तब से हम तयारी में लग गए हैं और आज इतनी बारिश होने के कारण भी जो इतने युवा आये हैं उनमें कहीं न कहीं एक जोश है जो 35 साल पहले जो जिन रोगों ने देश के लिए आजादी के लिए लड़ा था उनमें जो जोश है आज वही जोश हमारे युवा साथी यहां लेके आये हैं नहीं तो इतनी उमीद नहीं थी जिस हिसाब से बारिश हो रही थी ऐसा लगा नहीं था कि इतनी लोग यहां इकटे हो पाएंगे मगर आज एक हमारे प्रधान मंतरी ने कहा है कि हर घर तिरंगा रहना चीए तो उस हिसाब से हमारे युवा आज सब आगे बढ़के आए हैं और हमारे अध्यक्ष श्री तेजिंदर तिवाना जी ने ये शंकल प्रिया था कि हम जो रैली निकालेंगे वो सबसे अच्छी होगी और एक अच्छा संदेश देंगे हम देश के युवाव को किस तरह से लगता है आणगर तके तिरंगा पहुचेगा अवश्य पहुचेगा सनमानिया देश के पंदर पजार नरेंद्र पोदी जी के आवान पे पूरे देश बर में आने वाले आजयादी का अमरित महुच्ट्सव जो हम मना रहे हैं जो 13 से 15 तरिक तक घर गर तिरंगा जो आवान हम लोगों को कर रहे हैं इस बाइक रहली के माध्यम से पूरे मुंबई नहीं पूरे माराश्ट्न नहीं पूरे देश बर में युवा मोर्चा बाइक रहली और विबिन एरियाओं में जाके इसका प्रचार करके हर एक नागरिक को अस्वस्त करेगा कि वो अपन घर में तिरंगा ले रहा है और आने वाले 13 तारिक से 15 तारिक के बीच में पूरा हिंदुस्तान तिरंगा माई होगा धन्यवाद